हेलो दोस्तों, English by Anuj Kumar YouTube channel में आप सबों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें। यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आज हम लोग इस वीडियो में future perfect tense को पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग future perfect tense का आइडेंटिफिकेशन अर्थात पहचान को देखेंगे। इसका पहचान होता है हिंदी वाक्य क्रिया के अंत में चुका होगा, चुके होंगे, चुकी होगी, या होगा, ए होंगे, ई होगी, चुकूंगा, चुकेंगे, चुकेगा इत्यादि लगे रहते हैं। इस टेंस में अक्सर दो कार्यों को होते हुए दिखलाया जाता है, परंतु इन दोनों कार्यों में से जो पहले समाप्त होता है उसका अनुवाद future perfect tense में किया जाता है, जबकि जो बाद में समाप्त होता है उसका अनुवाद प्रेजेंट सिंपल टेंस में किया जाता है। इन दोनों वाक्यों को जोड़ने के लिए ज़रूरत के अनुसार बिफोर या आफ्टर का प्रयोग किया जाता है। सबसे पहले हम लोग अफर्मेटिव सेंटेंसेज को देखेंगे। इसका रूल होता है सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus have plus verb three plus object. यह रूल future perfect tense का है, लेकिन जब इस वाक्य में दो काम होते हुए दिखलाया जाए तो क्या करेंगे, बिफोर या आफ्टर का प्रयोग करेंगे। इसके बाद सब्जेक्ट, इसके बाद वर्ब वन या वर्ब फाइव और इसके बाद ऑब्जेक्ट को लाएंगे। अब हम सेंटेंस को देखेंगे। मनोहर पुराना घर बेच दिया होगा। बेच दिया होगा वर्ब, कौन बेच दिया होगा? मनोहर। सब्जेक्ट, क्या बेच दिया होगा? पुराना घर, ऑब्जेक्ट। इसमें सिर्फ एक ही काम हो रहा है। इसे ट्रांसलेट करेंगे तो सिर्फ future perfect tense का नियम लगेगा। जैसे रूल कह रहा है कि सबसे पहले सब्जेक्ट लाइए, सब्जेक्ट इसमें मनोहर है, मनोहर लिख देंगे। इसके बाद शैल या विल, मनोहर है तो यहाँ पर विल हो जाएगा। इसके बाद have, have लगा देंगे। इसके बाद वर्ब थ्री, यहाँ पर बेचना वर्ब है, सेल का तीसरा रूप क्या हो जाएगा? सोल्ड। इसके बाद ऑब्जेक्ट है पुराना घर, तो दी ओल्ड हाउस, यानी मनोहर पुराना घर बेच दिया होगा। Manohar will have sold the old house. Next sentence है, गढ़वा छोड़ने के पहले मनोहर पुराना घर बेच दिया होगा। अब इसमें दो काम हो रहा है, एक है कि मनोहर पुराना घर बेच दिया होगा और गढ़वा छोड़ना दूसरा काम हो रहा है। तो इसमें कौन काम पहले हो रहा है? तो मनोहर पुराना घर बेच दिया होगा, इसे हम future perfect tense के नियम से ट्रांसलेट करेंगे। लेकिन गढ़वा छोड़ना, इसको हम ये बाद में हो रहा है तो इसको करेंगे प्रेजेंट सिंपल टेंस के नियम से। जैसे मनोहर पुराना घर बेच दिया होगा, Manohar will have sold the old house. अब यहाँ पर के पहले के लिए क्या करेंगे? बिफोर।
अब इसके बाद गढ़वा छोड़ना, तो यहाँ पर मनोहर के बारे में ही कहा जाए, दोनों वाक्यों में मनोहर के ही बारे में कहा जा रहा है। तो मनोहर यहाँ पर नाउन आया है तो दूसरे जहाँ इसका प्रोनाउन आएंगे, तो क्या हो जाएगा, गढ़वा छोड़ना, तो ही लिव्स, ही यहाँ पर सब्जेक्ट हो जाएगा। अब छोड़ना का लीव होता है, यहाँ पर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होगा, तो ही लिव्स गढ़वा, यानी गढ़वा छोड़ने के पहले मनोहर पुराना घर बेच दिया होगा। Manohar will have sold the old house before he leaves Garhwa. Next sentence है, सूर्य ढलने के पहले पक्षी सो चुके होंगे। इसमें सो चुके होंगे पहले काम हुआ, इसको हम future perfect tense के नियम से, और सूर्य का ढलना बाद में हुआ, इसे प्रेजेंट सिंपल टेंस के नियम से। The birds will have slept before the sun sets. Next है, मेरे आने के पहले वह सो चुका होगा। इस तरह से वह सो चुका होगा पहले काम होगा, तो he will have slept before I come. Next sentence है, डॉक्टर के आने के पहले रोगी मर चुकेगा। मर चुकेगा पहले काम होगा, इसे future perfect tense के नियम से, और डॉक्टर के आना बाद में होगा तो इसे प्रेजेंट सिंपल टेंस के नियम से। इसे बनाएंगे तो क्या होगा, रोगी मर चुकेगा, the patient will have died before the doctor comes. Next sentence है, रांची से आने के बाद रोहित एक कार खरीद चुका होगा। अब काम कौन पहले हो रहा है, रांची से आना पहले काम हुआ और कार को खरीदना बाद में काम हुआ। तो रांची से आना, इसको हम future perfect tense के नियम से ट्रांसलेट करेंगे, और एक कार को खरीदना इसे हम प्रेजेंट सिंपल टेंस के नियम से ट्रांसलेट करेंगे। तो क्या हो जाएगा, रोहित बाइज अ कार। अब इसके बाद के बाद के लिए करेंगे after he will have come from Ranchi, यानी रांची से आने के बाद रोहित एक कार खरीद चुका होगा। Rohit buys a car after he will have come from Ranchi. अब हम निगेटिव सेंटेंसेज को देखेंगे। निगेटिव सेंटेंस का रूल होता है सब्जेक्ट प्लस शैल या will plus not plus have plus verb three plus object plus before या after plus subject verb one या verb five plus object. Sentence है, तुम अपना पाठ नहीं सीख चुकोगे। You will not have learn your lesson. Next है, अगले सोमवार तक मैं इस काम को नहीं कर चुका रहूँगा। I shall not have finished this work by Monday next. Next है, आप लोग भिखारियों को पैसा देने के बजाय एक मुट्ठी चावल नहीं दिए होंगे। You will not have given a handful rice instead of giving money to the beggars.
अब हम लोग यस नो क्वेश्चन को देखेंगे। यस नो क्वेश्चन का रूल होता है शैल या will plus subject plus have plus verb three plus object plus before या after plus subject plus verb one या वर्ब फाइव प्लस ऑब्जेक्ट और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। सेंटेंस है, क्या तुम्हारे आने के पहले वह खेल चुका होगा? Will he have played before you come. Next है, क्या तुम्हारे आने के पहले वह अंडे उबाल चुकी होगी? Will she have boiled the eggs before you come. अब हम लोग डब्ल्यू एच क्वेश्चन को देखेंगे। डब्ल्यू एच क्वेश्चन का रूल होता है W H word plus shall या will plus subject plus have plus verb three plus object plus before या after plus subject plus verb one या वर्ब फाइव प्लस ऑब्जेक्ट और लास्ट में क्वेश्चन मार्क। सेंटेंस है, मेरे आने के पहले वह क्यों सो चुकेगी? Why will she have slept before I come. Next है, मेरे खाने के पहले वह क्यों खा चुका होगा? Why will he have eaten before I eat. दोस्तों, आई होप आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.